नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल uttarakhand YATRA में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको uttarakhand YATRA की इस वीडियो में टिहरी गढ़वाल जिले में स्थित प्रसिद्ध मंदिर Tarkeshwar Mahadev temple लैंसडाउन टिहरी गढ़वाल के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। यदि आप ताड़केश्वर महादेव मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ताड़केश्वर महादेव मंदिर टिहरी गढ़वाल जिले के लैंसडाउन क्षेत्र में स्थित पवित्र धार्मिक स्थान है। ताड़केश्वर महादेव मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है। यह मंदिर समुद्री तल से दो हज़ार बानवे मीटर ऊंचाई पर स्थित है। ताड़केश्वर धाम मन्दिर 5 किलोमीटर की चौड़ाई में फैला हुआ है। यह मंदिर बलूत और देवदार के पेड़ से घिरा हुआ है, जो कि प्रकृति की सुंदरता के लिए बहुत ही अच्छा है। साथ ही यहाँ कई पानी के छोटे छोटे झरने बहते हैं। ताड़केश्वर महादेव मंदिर सिद्ध पीठों में से एक है और इसे एक पवित्र स्थल माना जाता है। श्री ताड़केश्वर महादेव की पूजा एक वर्ष में चार बार होती है, जिसके अंतर्गत एवं अधीन छिहत्तर गाँव आते हैं। गाँव में फसल होने पर सर्वप्रथम मंदिर में भेंट चढ़ाई जाती है। इसके पश्चात ही गाँव वाले फसल को इस्तेमाल करते हैं। इस मंदिर के दर्शन करने के लिए हर साल हजारों श्रद्धालु आते हैं। यह मान्यता है कि इस मंदिर में मांगी गई हर मन्नत भगवान पूरी करते हैं। हर साल महाशिवरात्रि के दिन मंदिर में विशेष पूजा का आयोजन किया जाता है, जो कि मंदिर समिति के द्वारा होता है। जनश्रुति के अनुसार यहाँ पर सरसों का तेल और कंदार, शाल के पत्तों वर्जित हैं। मंदिर परिसर में एक कुंड है। माना जाता है कि यह कुंड देवी लक्ष्मी के द्वारा खोदा गया था। इस कुंड के पवित्र जल का उपयोग शिवलिंग में होता है। ताड़केश्वर महादेव मंदिर की पौराणिक कथा। ताड़केश्वर महादेव मंदिर की पौराणिक कथा के अनुसार ताड़कासुर एक राक्षस था, जिसने भगवान शिव जी से अमरता का वरदान पाने के लिए इस स्थान पर ध्यान अर्थात तपस्या करी थी। भगवान शिव ताड़कासुर की विशाल भक्ति और पूजा को देखकर ताड़कासुर को अमरता का वरदान प्रदान कर देते हैं। समय बीतने के साथ ताड़कासुर अमरता के वरदान से पृथ्वी में गलत कार्य करने शुरू कर देता है और संतों को मारने लगा। पृथ्वी का शांतिपूर्ण वातावरण ताड़कासुर के द्वारा मुसीबत में देखते हुए संतों ने भगवान शिव से मदद मांगने का अनुरोध किया। ताड़कासुर से युद्ध करने के लिए भगवान शिव ने मां पार्वती से विवाह करके कार्तिक को जन्म दिया।
जैसे कार्तिक के हाथों ताड़केश्वर मारे ही गए थे, तभी ताड़कासुर भगवान शिव से प्रार्थना करने लगे और क्षमा मांगता है। तब भगवान शिव उन्हें माफ करते हुए कहते हैं कि कलयुग में तुम्हें लोग भगवान शिव के नाम से ही पूजेंगे एवं ताड़कासुर की पूजा भगवान शिव के नाम से ही होती है, इसलिए इस स्थान का नाम ताड़केश्वर महादेव पड़ा। इससे पहले ताड़केश्वर महादेव मंदिर में शिवलिंग मौजूद था, लेकिन अब भगवान शिव की मूर्ति मौजूद है। भगवान शिव जी की मूर्ति उसी जगह है जहां पर शिवलिंग मौजूद था। ताड़केश्वर महादेव मंदिर की मान्यता। ताड़केश्वर महादेव मंदिर की मान्यता के अनुसार यह भी कहा जाता है कि कहते हैं कि ताड़कासुर का वध करने के बाद भगवान शिव ने यहाँ विश्राम किया था। जब माता पार्वती ने देखा कि भगवान शिव को सूर्य की गर्मी लग रही है, तो माता पार्वती ने स्वयं देवदार के वृक्षों का रूप धारण किया और भगवान शिव को छाया प्रदान की। ताड़केश्वर महादेव मंदिर के प्रांगण में आज भी वे सात ताड़ के पेड़ विराजमान हैं। रामायण में भी ताड़केश्वर का वर्णन एक पवित्र तीर्थ के रूप में मिलता है। यहाँ बाबा ताड़केश्वर के पास लोग अपनी मुरादें लेकर आते हैं और भोलेनाथ अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करते हैं। ऐसी मान्यता है कि जब किसी की मनोकामना पूरी होती है तो वे यहाँ मंदिर में घंटी चढ़ाते हैं। यहाँ मंदिर में चढ़ाई गई हजारों घंटियां इस बात का प्रमाण है कि यहाँ बाबा की शरण में आने वाले मनीषियों का कल्याण होता है। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।